गैल्वेनो मिटर से एम मिटर और वोल्ट मिटर कैसे बनाया जाता है आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा आपको समझाऊंगा दम सिंपल तरीके से कि किस तरीके से गैल्वेनो मिटर से एम मिटर और वोल्ट मिटर बनाया जाता है किस तरीके से shunt resistance लगाया जाता है, किसमे सीरीज में, किसमे parallel में और क्यूं तो जल्दी से सुरू करते है Volt meter, volt meter एक आपका device है जो आपका potential difference calculate करता है और जिसको किसी भी circuit में parallel में लगाया जाता है तो इसका मतलब कि वो जो galvanometer है वो आपका parallel में लगा हुआ है अब अगर वो parallel में लगा हुआ है तो एक resistance आ रहा है और उपर में volt meter है अपन क्या चाहते हैं कि जब भी अपन m meter या volt meter किसी circuit में लगाए तो circuit में कोई change ना है क्योंकि अगर circuit में change आ गया तो फिर तो circuit पूरी नहीं हो गई आपके volt meter और m meter लगाने से है कि नहीं तो लायक volt meter और लायक m meter बनाने हैं galvanometer से तो क्या करें तो सबसे पहले देखते हैं volt meter को तो volt meter में अगर आप देखोगे तो volt meter parallel में connected है अब आपको मालूम है parallel में current बढ़ जाता है है दो रास्ते हो गए न करेंट आ रहा था वह दो रास्ते और रेस्टेंस वाला और एक volt meter वाला तो अब दोनों में से कहीं पर बटेगा अपन क्या चाहते हैं कि maximum 99% current कहां से चल जाए resistance से तब भी तो कोई change नहीं आएगा थोड़ा बहुत चेंज आएगा थोड़ा बहुत तो practically चेंज आता ही है क्योंकि थोड़ा बहुत current तो voltmeter ले गई बट अपन चाहते हैं कि वो चेंज इतना कम हो इतना कम हो कि अपन को फरक नहीं पड़े है कि नहीं वैसे ही अपन क्या चाहते हैं कि maximum current आपका रेजिस्टेंस से चल जाए वोल्ट मेटर से एक नम कम जाए इसका मतलब क्या आप एक बात बताओ जब भी में अगर connected है current आ रहा है तो current जादा कहां से जाएगा जहां resistance कम हो अगर resistance बहुत जाद है तो वह नहीं जाना चाहेगा कुछ सोचो दो रास्ते हैं एक में आपका स्वागत किया जा रहा है फुल के और फुल डाल डाल के और एक जगा से बंदित लेके खड़ें लोग आप एक उड़ा देगे तो अपन चाहते हैं कि जो अपन ने ऊपर में वोल्ट मिटर लगाया है उसका resistance बहुत जादा हो ता तो इसी लिए जब भी वोल्ट मिटर बनाना होता है गैल्वेनो मिटर से तो अपन क्या करते हैं गैल्वेनो मिटर में एक resistance लगा देते हैं जिसको बोलते हैं shunt resistance और यह resistance बहुत जादा होता है 10,000 ohm, 1000 ohm depending on the range कितने range का आपको वोल्ट मिटर बनाना है तो क्या होता है series में अपने लगा दिया, एक गैल्वेनो मिटर के series में आपने एक संट resistance बना लगा दिया और यह बन गया वोल्ट मिटर, series में क्यों लगाया क्योंकि अपन चाहते थे उसका जो net resistance है वो बहुत ज़ादा होता है, इसलिए series में लगाया और बहुत ज़ादा resistance लगाया, बहुत लगा दो तो उसके हिसाब से वो रीटिंग आपको कैल्कुलेट करके देड़ेगा नाव कमेंट तो नेक्स तिंग दैट इस एम मीटर अब एम मीटर को सीरीज में लगाया जाता है अब अपन चाहते हैं कि सीरीज में लगा हुआ है तो कोई चेंज ना आए कोई चेंज ना आए कब कोई चेंज नहीं आएगा जब उसके अक्रॉस कोई potential difference ना हो इसका मतलब जब उसकी across resistance एकदम कम से कम हो इसलिए Galvanometer में Parallel में एक resistance लगा दिया जाता है और Parallel में अगर आप resistance लगा दोगे तो Parallel में अगर आप resistance लगाओगे तो Parallel में जो R-equivalent आएगा उसका पूरेगा वो उससे भी कम आएगा parallel में अगर आपने एक shunt resistance लगा दिया वो भी कम resistance का तो वो आपका पूरा क्या बन जाएगा m meter बात समझ में आ रही है क्या तो इस तरीके से galvanometer से m meter और volt meter बनाए जाते हैं ठीक है अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करो ताकि मैं भी आपके लिए एक दिन में बहुत सारे ऐसे ऐसे concepts के वीडियो बना सकूँ और इसमें आप अपना shunt resistance का concept लगाओ या फिर आपके galvanometer का magnetic effect of electric current का concept मुझे नहीं मालूम लेकिन subscribe बटन दब जाना चाहिए ठीक है और इस वीडियो को share करना मत भूलेगा अपने सारे दोस्तों के साथ तो तब तक के लिए हंसते रहिए मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए solve such class जैहिन वैबै